सब्सक्राइब करें हमारे योट्यूब चैनल साधना गोल्ड को और पाएं वीडियोस सबसे पहले बेल आइकम डबाना ना भूले आप से हम सदा कहते हैं कि जीवन में सफलताएं पाना हो तो अपने से बड़ों की आग्यां का पालन करना सीखिए बड़ों से मीटिंग करना सीखिए बड़ों से संबाद करना सीखिए और बड़ों के पास बैठना सीखिए बड़ों के पास बैठोगे तो ग्यान बड़ा मिलेगा और छोटों के पास बैठोगे तो ग्यान छोटा मिलेगा कैकई मंत्रा के पास बैठती थी दुरियोधन शकुनी के पास बैठता था और अरजुन भगवान स्री कृष्ण के साथ बैठा करते थे जब बड़ों की संगत करोगे ना तो कुछ बड़ा पाओगे और दो कोड़ी के आदमी की संगत कर लोगे क्या मिलेगा तुमें? आज तुमारी संगत ही तो बुरी है तुम घटिया लोगों की संगत कर रहे हो शरावी की संगत करोगे तो शरावी ही तो मिलेगी जुआणी की संगत करोगे तो जुआ ही तो मिलेगा गंजेडी की संगत करोगे तो गंजेड गांजा ही तो पीओगे और किसी किजनी किसी बिजनेस्मेन की संगत करोगे तो बिजनेस का आइडिया मिल जाएगा सफल हो जाओगे और भक्ती की संगत करोगे तो भगवान तक पहुँच जाओगे इसलिए जीवन में संगत सफल व्यक्ति की करना चाहिए जो व्यक्ति स्वयम आसफल है उसकी संगत करने से क्या होगा अच्छे लोगों की संगत किया करो करमठ लोगों की संगत करो एक काम करो जो आदमी सफल होने का प्रयास कर रहा है तुम केवल उसके पाउं पकड़ लो वो सफल होगा तो उसके संग रह रह के सफलता का तुम्हें अनुभव हो जाएगा और इस दुनिया में सबसे कीमती पढ़ाई नहीं होती सबसे कीमती होता है व्यक्ति का अनुभव और वो अनुभव व्यक्ति को सफलता दिलाता और अनुभव अक्सर बड़ों के पास होता इसलिए हम ये नहीं कहते छोटों की संगत ना करो बच्चों की दोस्ती कहावत सुना रहा हूं बच्चों की दोस्ती जी का जंजाल और छूट गई दोस्ती सो हो गई कंगाल बच्चों की दोस्ती जी का जंजाल छूट गई दोस्ती हो गई कंगाल इसलिए अपने से छोटों की दोस्ती ना करें सलाह अपने से छोटों से ना लें अपने से छोटों का अर्थ ये नहीं है कि तुम अपने बेटे से ना पूछो तुम अपनी बहू मैं ये अर्थ नहीं कर रहा हूं अर्थ ये है कि तुम जितने बुद्धी मान हो अपनी बुद्धी से जादा बुद्धी मानों की सलाह लिया करो अपने सिस्रेश्ट जो सफल व्यक्ति है उनसे डिसकस किया करो हाँ अब छोटे आदमी अर्थाच जो आसफल है जो सफल नहीं हुआ उससे सलाह क्यों लेते हैं दुरियोजहन ने सकुनी से सलाह ली सकुनी ने सलाह दी तो सरवनास हो गया और अर्जन को कृष्ण ने सलाह दी तो महाभारत जीत गए जीवन में ये बात बड़ी महत्वकी है मेरी माँ की तुमारे सलाहकार कैसे है